हेलो गाइस, स्वागत है आपका मनीषा commerce classes में। आज हम अपने Depreciation चैप्टर के written down value method को कंटिन्यू करने जा रहे हैं। ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है written down value method का। इस टॉपिक में हम written down value method के addition of asset and sale of asset दोनों को कवर करेंगे। अगर आपने written down value method का बेसिक्स नहीं देखा है, ठीक है, तो उसका वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं written down value method का सम। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना, कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। Vijay and company purchased a grinding machine on 1 January 1995 for rupees 9,250. Vijay and company है जो उसने एक machinery परचेज की है, ठीक है, 1 जनवरी 1995 को 9,250 की, and spend rupees 750 on its erection, और उसकी इरेक्शन पे 750 रुपीज खर्च कर दिए। On 1st July 1996, it purchased another machine for rupees 2500 and on 1st July 1997, it sold off the first machine purchased in 1995 for rupees 7000. ठीक है, यानी कि क्या है, 1 जुलाई 1996 को उसने एक अनदर मशीन परचेज की 2500 की, और 1 जुलाई 1997 को उसने जो फर्स्ट मशीन परचेज की थी 1995 को 9250 वाली, ठीक है, वो सेल कर दी। And on the same day it purchased another machine for rupees 6250, ठीक है, एंड सेम डे उसी दिन उसने एक और मशीन परचेज की है 6250 की। On 1 July 1998 the second machine purchased for rupees 2500। वो क्या बोल रहा है कि 1 जुलाई 1998 को जो मशीन उसने, ठीक है, 2500 की खरीदी थी, सेकंड मशीन वो सोल्ड फॉर रुपीज 500, उसको 500 का सेल कर दिया। Depreciation was provided on the written down value method at the rate 10% per annum. Depreciation charge किया 10% पर एनम के हिसाब से। हमें machinery account प्रिपेयर करना है 4 इयर्स का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। परफॉर्मा मैंने ऑलरेडी ड्रॉ कर लिया machinery account का, ठीक है, आपको पता ही है परफॉर्मे के बारे में, तो डेट, पर्टिकुलर्स, अमाउंट, ये होगी हमारी debit side, then credit side, date, particulars and amount. तो फर्स्ट में उसने क्या बोला था कि 1 जनवरी 1995 को उसने machinery परचेज की है 9250 की एंड 750 उसकी इरेक्शन पे खर्च किए हैं। तो हम कब एंट्री डालेंगे, 1 जनवरी 1995 टू बैंक अकाउंट, ठीक है, क्योंकि machinery परचेज की है, कितने की परचेज की है, 9250 की, 750 उसकी इरेक्शन पर स्पेंड कर दिए, तो टोटल कितना हो गया, 10,000। क्लियर है। उसके बाद हम बुक्स क्लोज करेंगे अपनी, ठीक है, 31 दिसंबर को, ठीक है, 1995 दिसंबर 31, ठीक है, बाय Depreciation, हम Depreciation चार्ज कर लेंगे इस machinery पर। उसने क्या बोला था कि Depreciation हमें 10% पर एनम के हिसाब से चार्ज करनी है, written down value method, ठीक है। तो Depreciation कैसे चार्ज करेंगे हम, 10,000 के ऊपर टेन परसेंट, टेन थाउजेंड के ऊपर टेन परसेंट कितना आ गया, Depreciation वन थाउजेंड, ठीक है। सेम तो हम क्या करेंगे, दिसंबर थर्टी फर्स्ट को बैलेंसिंग कर देंगे उसकी by balance carry down. Total कितना था हमारा, टेन थाउजेंड में से वन थाउजेंड माइनस कर देंगे, आ जाएगा हमारे पास नाइन थाउजेंड। क्लियर है। उसके बाद सेकेंड ईयर देख लेते हैं। सेकेंड ईयर हो जाएगा हमारा first January nineteen ninety six to balance brought down, जो बैलेंस हमने कैरी डाउन किया था नाइन थाउजेंड उसको ब्रोड डाउन कर लेंगे यहाँ पे, ठीक है, नाइन थाउजेंड। उसके बाद उसने क्या बोला है, ऑन फर्स्ट जुलाई नाइनटीन नाइनटी सिक्स, नाइनटीन नाइनटी सिक्स में फर्स्ट जुलाई को उसने एक अनदर machinery परचेज की है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज की, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, first July nineteen ninety six another machinery purchase किया है, मतलब टू बैंक अकाउंट, कितने की परचेज की है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड की। क्लियर है। At the end of the year यानी कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर को हम बुक्स क्लोज करेंगे नाइनटीन नाइनटी सिक्स को। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम Depreciation चार्ज करेंगे बाय Depreciation. Depreciation कितनी आ जाएगी, देखिए नाइन थाउजेंड के ऊपर टेन परसेंट हो जाएगा, क्योंकि Written down value method में हम क्या करते हैं, रिटर्न डाउन वैल्यू, जो वैल्यू हमारी आई है, ठीक है, उसके ऊपर Depreciation चार्ज कर रहे हैं। तो फर्स्ट machinery थी जो हमारी नाइन थाउजेंड की बच गई, नाइन थाउजेंड के ऊपर टेन परसेंट Depreciation कितना हो गया हमारा नाइन हंड्रेड, प्लस जो हमने सेकंड machinery परचेज की है वो कितने की है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड की। अब ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के ऊपर टेन परसेंट कितना आ जाएगा, टू फिफ्टी। पर कब परचेज किया उसने, जुलाई को, तो फर्स्ट जुलाई से लेके थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक कितने मंथ्स हो गए, सिक्स मंथ्स। Depreciation कितनी बनी है, टू फिफ्टी, तो हम क्या कर लेंगे, टू फिफ्टी का हाफ यानी कि सिक्स मंथ्स की Depreciation कितना आ गया हमारे पास, नाइन हंड्रेड प्लस टू फिफ्टी का हाफ वन ट्वेंटी फाइव, मतलब टोटल Depreciation कितनी होगी, वन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव। क्लियर है। उसके बाद बैलेंसिंग कर देंगे थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, ठीक है। बैलेंसिंग करने के लिए हम डेबिट साइड का टोटल करेंगे पहले। डेबिट साइड का टोटल कितना आ रहा है हमारा, nine thousand plus twenty five hundred, eleven thousand five hundred. Credit side भी लिख देंगे हम इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, उसमें से वन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव माइनस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा by balance carry down ten thousand four seventy five. Clear है। अब जो ये हमारा बैलेंस आ गया टेन थाउजेंड फोर सेवेंटी फाइव, इसको हम ब्रोड डाउन कर लेंगे नेक्स्ट ईयर। नेक्स्ट ईयर कब होगा हमारा, फर्स्ट जनवरी 1997, sorry to balance brought down, कितना बैलेंस है 10,475। क्लियर है। अब उसने क्या बोला था, देखिए यहाँ तक हो गया हमारा सम। उसके बाद उसने क्या बोला, and on first July 1997 it sold off the first machine purchased in 1995 for rupees 7000। First July 1997 को उसने क्या किया, जो उसने फर्स्ट machinery परचेज की थी 1995 में, ठीक है, उसको सेल कर दिया 7000 का। और सेम डे यानी कि फर्स्ट जुलाई 1997 को ही उसने एक अनदर machinery परचेज की है 6250 की। क्लियर है। तो हम पहले तो फर्स्ट जुलाई 1997 को जो उसने machinery परचेज की उसकी एंट्री डाल देते हैं इधर debit side to bank account, कितने की परचेज की है उसने, 6250 की। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, उसने क्या किया, फर्स्ट जुलाई 1997 को एक machinery सेल कर दी, ठीक है, जो स्टार्टिंग में खरीदी थी। स्टार्टिंग में कितने की खरीदी थी, 10,000 की। अब उसने कितने की सेल कर दी है, बाय बैंक 7000। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इसका एक वर्किंग नोट प्रिपेयर करेंगे ताकि हमें पता चल जाए कि हमें प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है। ठीक है, तो चलिए वर्किंग नोट प्रिपेयर कर लेते हैं। वर्किंग नोट नंबर 1, इसमें क्या है, पहले हम कॉस्ट प्राइस देखते हैं machinery की। Cost price of machinery, cost price कितनी है machinery की, 10,000। ठीक है, फिर हम क्या करेंगे, इसमें से Depreciation माइनस कर देंगे। ठीक है, तो Depreciation देखते हैं अब तक इसमें कितनी लगी है। ठीक है, टोटल Depreciation देखिए, पहले हमने उस पर लगाई Depreciation फर्स्ट ईयर में 1000, क्लियर। सेकेंड ईयर में हमने उस पर Depreciation लगाई 900। तो Depreciation कितनी आएगी फर्स्ट ईयर की 1000, सेकेंड ईयर की 900। अब जो थर्ड ईयर चल रहा है हमारा, ठीक है, थर्ड ईयर में भी हम फर्स्ट जनवरी से लेके फर्स्ट जुलाई तक की Depreciation तो उस पर लगाएँगे, क्योंकि इतने मंथ्स तो वो machinery यूज हुई है, क्योंकि हम तो उसको फर्स्ट जुलाई को सेल कर रहे हैं। ठीक है, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे हम, देखिए टेन थाउ-, टेन थाउजेंड की machinery थी हमारी जो, ठीक है, उसमें 1000 Depreciation लग के वो यहाँ पे 9000 की रहेगी, फिर 900 Depreciation लग के वो हमारे पास कितने की रहेगी, 8100 की, 8100 की machinery रहेगी हमारे पास। ठीक है, अब हम 8100 पे 10% लगाएँगे, ठीक है, तो कितना आ जाएगा हमारा 810। पर machinery यूज कितना टाइम हुई है, 6 मंथ्स, तो 810 का हाफ कितना आ जाएगा, 405। मतलब टोटल Depreciation अब तक जब से machinery परचेज की है सेल करने तक उस पर Depreciation इतनी लगी है 1900, 405। मतलब टोटल Depreciation हमारी कितनी होगी उस पे 2305, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो कॉस्ट प्राइस है हमारी उसमें से उसकी Depreciation माइनस कर देंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगी उसकी बुक वैल्यू, 10,000 में से हम 2305 माइनस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा 7695, ठीक है। हमारे पास आ गया 7695। और हमने सेल कितने की की है, सेल वैल्यू क्या है, सेल वैल्यू है 7000, मतलब क्या बुक वैल्यू ज्यादा थी, सेल हम कम की कर रहे हैं, इट मीन्स क्या है 695 हमारा क्या आ गया loss, loss on sale, loss कितना आ गया हमारे पास 695 का, ठीक है। तो इसको हम रिकॉर्ड कर देंगे यहाँ पे फर्स्ट जुलाई को by profit and loss account, ठीक है। लॉस कितना हुआ है हमारा 695 का, क्लियर है। और उसके बाद 31 दिसंबर को हम अपनी बुक्स है जो वो क्लोज करेंगे, ठीक है। 31 दिसंबर को हम बुक्स कैसे क्लोज करेंगे, अपनी Depreciation लगा देंगे हम बाय Depreciation. Depreciation कैसे चार्ज करेंगे, एक तो वो machinery जो हमने सेल की है उसकी Depreciation आ गई थी हमारी 405, ठीक है, at the end of the year, plus एक machinery ये थी हमारी 2500 की जो हमने परचेज की थी, 2500 की machinery पर हमने 125 ऑलरेडी Depreciation चार्ज कर चुके हैं, ठीक है। तो देखिए जो 2500 की machinery थी, ठीक है, उस पर 125 हम ऑलरेडी चार्ज कर चुके हैं, तो कितने की बच गई वो हमारे पास machinery two hundred, sorry, two thousand three seventy five की, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो बची हुई 2375 है, ठीक है, 2375 इस पे 10% चार्ज करेंगे तो हमारे पास आएगा, या फिर हम इसको 238 भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो क्या आ गई हमारी Depreciation सेकंड machinery की 238 प्लस एक machinery जो हमने अब परचेज किया फर्स्ट जुलाई को 6250 की, ठीक है, 6250 की machinery है जो, इस पे भी हम Depreciation कैलकुलेट करेंगे 10% जुलाई से लेके दिसंबर तक, यानी कि 6 मंथ्स का, ठीक है। 625 तो हो गया उसका पूरे साल का, फुल ईयर का, 625 का हाफ कितना आ गया 312, ठीक है, वो आ गई इसकी 6 मंथ्स की Depreciation. तो टोटल Depreciation हमारे पास आ जाएगी 405 प्लस 238 प्लस 312, हमारे पास टोटल Depreciation कितनी आ गई 955, क्लियर है। उसके बाद हम क्या करेंगे, 31 दिसंबर को उसकी बैलेंसिंग कर देंगे। बैलेंसिंग करने के लिए पहले डेबिट साइड का टोटल करेंगे। डेबिट साइड का टोटल हमारे पास आ रहा है 10,475 प्लस 6,250, हमारे पास आ गया Seven sixteen hundred seven twenty five, ठीक है। Sixteen hundred seven twenty five में से जब हम seven thousand plus six ninety five and nine fifty five minus कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा by balance carry down eight thousand seventy five. Clear है? हम क्या करेंगे, sixteen hundred seven twenty five में से इन तीनों का total seven thousand six ninety five and nine fifty five minus कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा एट थाउजेंड सेवेंटी फाइव। क्लियर है? अब हमारा नेक्स्ट ईयर स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट ईयर हमारा कब स्टार्ट होगा? नेक्स्ट पेज पे कर लेते हैं। एट थाउजेंड सेवेंटी फाइव है हमारा बैलेंस, तो हमारा नेक्स्ट ईयर स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट जनवरी, फर्स्ट जनवरी नाइनटीन नाइनटी एट, ठीक है। टू बैलेंस ब्रोट डाउन, कितना बैलेंस आया था हमारा? एट थाउजेंड सेवेंटी फाइव। क्लियर है इतना? आगे सब हम पढ़ लेते हैं। नाइनटीन नाइनटी एट का क्या दिया उसने? On first July nineteen ninety eight the second machine purchased for rupees twenty five hundred वो सोल्ड फॉर रुपीज फाइव हंड्रेड। उसने क्या बोला कि फर्स्ट जुलाई नाइनटीन नाइनटी एट को उसने क्या किया, जो एक सेकंड machinery परचेज की थी उसने ट्वेंटी फाइव हंड्रेड की, उसको सेल कर दिया फाइव हंड्रेड रुपीज में, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, इधर आ जाएगा हमारा first July nineteen ninety eight by bank sale किया है क्योंकि उसने कितने का सेल किया, फाइव हंड्रेड का। अब इसका वर्किंग नोट बना लेंगे हम, ठीक है। Working note to working note में क्या लिखेंगे हम, कॉस्ट ऑफ machinery. कॉस्ट कितनी थी हमारी machinery की, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, ठीक है। टोटल Depreciation अब तक उस पर कितनी लग चुकी है, total one twenty five first year लगी थी, सेकेंड ईयर लगी थी टू थर्टी एट, अब थर्ड ईयर है जो हमारा, ठीक है, थर्ड ईयर में उस पर कितनी लगेगी Depreciation. देखिए जो हमारा टू थाउजेंड थ्री सेवेंटी फाइव था उसमें से टू थर्टी एट माइनस कर देंगे तो हमारे पास उसकी वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी वन हंड्रेड थर्टी सेवन। इसका हम निकाल देंगे टेन परसेंट। टेन परसेंट कितना आ गया इसका, टू हंड्रेड थर्टीन। बट हमारी machinery है जो वो हम जुलाई में सेल कर रहे हैं तो इसका हम हाफ कर लेंगे, मतलब सिक्स मंथ्स की Depreciation, तो आ जाएगी हमारे पास वन हंड्रेड सेवन, ठीक है। मतलब one twenty five, two thirty eight plus one hundred seven, ठीक है। तो टोटल Depreciation हमारी अब तक की कितनी होगी इसके ऊपर, टोटल Depreciation होगी हमारे इसके ऊपर 125 प्लस 238 प्लस 107, तो आ जाएगा हमारा seven eight fifteen and five twenty two four three seven four seventy, four seventy आ गई हमारी टोटल Depreciation. अब हम क्या करेंगे, कॉस्ट में से जब हम टोटल Depreciation माइनस कर देंगे तो हमारे पास बुक वैल्यू कितनी आ जाएगी, two hundred seven, sorry two hundred thirty. Twenty five hundred में से फोर सेवेंटी माइनस कर देंगे, हमारे पास वैल्यू आ जाएगी टू थाउजेंड थर्टी। ठीक है, यह है हमारी बुक वैल्यू। सेल किया है हमने उसको 500 का। अब सिंपल सी बात है, बुक वैल्यू हमारी है 2030, 500 में हमने उसको सेल कर दिया तो इट मीन्स हमें लॉस हो रहा है। ठीक है, 2030 में से 500 माइनस कर देंगे तो हमारे पास लॉस कितना आ जाएगा, 1530। ये है हमारा लॉस, लॉस है हमारा 1530 रुपीज। ठीक है, तो यहाँ हम शो करेंगे by profit and loss account, loss कितना है हमारा 1530 रुपीज। ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे, दिसंबर 31 को बुक्स क्लोज करेंगे, बाय Depreciation, Depreciation चार्ज करेंगे। Depreciation कितनी होगी, एक तो जो machinery हमने सेल की है उसकी होगी 107 प्लस, प्लस जो हमने सेकंड machinery परचेज की थी 6250 की machinery परचेज की थी और उसके ऊपर हमने Depreciation चार्ज की थी 312। ठीक है, तो हमारी machinery थी 6250 की। ठीक है, और यहाँ पे कर लेते हैं, 6250 की machinery थी, उसके ऊपर हमने 312 Depreciation चार्ज की थी, तो हमारे पास आ गया 5938। ठीक है, अब इसके ऊपर 10% फुल ईयर का चार्ज करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 593। ठीक है, अब एक Depreciation हमारी ये होगी 593। टोटल Depreciation हमारी होगी 107 प्लस 593, 700। अब हम इसकी बैलेंसिंग कर देंगे। टोटल इधर आ गया 8075। ठीक है, 8075 में से हम ये सब माइनस कर देंगे, 500 प्लस 700 1200 प्लस 1530, 1200 प्लस 1530 हमारे पास आ जाएगा 2730। 2730 को जब हम 8075 में से माइनस कर देंगे तो दिसंबर 31 को हमारे पास by balance carry down by balance आ जाएगा हमारे पास 2730 को जब हम 8075 में से माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 5345। क्लियर है? आई होप आप सबको Written down value method है जो वो अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा कि Written down value method का सम कैसे सोल्व करते हैं, कैसे करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम sum of years of digit method है जो वो करेंगे, उसका सम करेंगे, उसका एक न्यूमेरिकल करेंगे। Thank you.